हेलो फ्रेंड्स आज हम करेंगे ग्लोबल ग्लास के बारे में पढ़ेंगे यह अब्जेक्ट ओरेंटिड प्रोग्राम का पार्ट है तो सबसे पहले तो क्लास होता क्या है यह जानेंगे क्लास जो होता है इजी क्लेक्शन ओफ as data member as एडi member functions ठीक है data members means वो data member बता car ये मतब जिससे आप in tbc लेतो हीजित का data member क्लाब्घ कोण-कोण से हम इसे करते हैं enh द्थे और मेंबर फंख्शन जो होते हैं वह फंक्शन होते हैं जो हमक्लास करते हैं eng दो एक होता है एक होता है लोकल क्लास सब्सक्राइब के बारे में ग्लोबल क्लास जह होता है इसके डेफिनिशन यह है एक class defined outside all the method is a global class because its object can be created from anywhere in the program जिससे कि आप मेन फंक्शन बनाते हैं जो वाइड मेन आप लिखते हैं उसके outside is main function के outside class defined किया गया है तो उसको बोलते हैं global class means main function से जो बाहर class बनाते हैं उसको बोलते हैं global class इसका एक example हम कर लेते हैं let's suppose मैं को यह फाल से लगा लिए अब में class बना रही हूं like first class बना रही हूं उसका class name first है और मैं इसमें private data member में अब data member रख रही हूं int a और public में एक function बना रही हूं इंट x और a is equal to x minus equal value दे दी और सिधा वाइड शो बना दिया अब इसके बाद मैं award main start कर रही हूं तो इससे क्या हूआ यह चीज़ देख सकते हैं कि जो हमारे यह class है वह outside the main function बना है तो इसको हम बोलेंगे global class अब इसका हम एक प्रगाम बनाते है इसका practical way में अभी देखेंगे जाते हैं कि अ झाल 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 प्रषिड के दोपार भाल झाल झाल कर दो कर दो हूं झाल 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 झाल